अस्सलाम अलेक्टम एवरीवन मैं हो मुहमद तलहा और आप लोग देख रहे हैं तलासफेस अकाड़नी आज फरस्टे के लेक्चर की बारी है और फरस्टे के लेक्चर में हमारा चप्टर नमर 9 नेचर अफ लाइट कंटीनियो है और आज का जो टॉपिक है वो हमारे आने व कितना आसान हो जाएगा और आज मैं टॉपिक आपको कवर करवाने वाला हूं वह इंटाफेरेंस ऑव वेव्स को स्टुड़ी करनेका और इंटाफेरनियॉज जिन में दो टाइप के इंटाफेरेंस होते हैं overlap करें ठीक है एक दूसरे के अपर overlap करें तो या तो वो क्या करते हैं वो एक दूसरे के effect को enhance करते हैं बढ़ाते हैं या फिर एक दूसरे के effect को reduce करते हैं या निके कम करते हैं ठीक है ना अगर दो या दो से जादा waves आपस में overlap करें तो दो conditions निकलती हैं दो ही चीज़े हो सकती ह या तो वो एक दूसरे के effect को enhance करेंगे, बढ़ाएंगे या फिर वो एक दूसरे के effect को reduce करेंगे, यानि कि कम करेंगे चाहे वो reduce करेंगे, चाहे वो enhance करेंगे, याद रखो overlap करने के बाद जो कुछ हो रहा है वो कहलाता है interference of waves interference का वैसे उर्दों मतलब होता है, मदाखलत करना तो जाहर सी बात है एक wave दूसरी wave में interfere कर रही है, इसी वैसे इसे कहा जाता है interference of waves और वो मैंने आपको बताती है, दोनों के समगा हो सकता है, चाहे enhance करने वाले effect हो चाहे reduce करने वाले effect हो, so हम यह भी कह सकते हैं के there are two types of interference पहला कहलाता है constructive interference, constructive interference वो है जब दो या दो से ज्यादा waves एक दूसरे के effect को enhance करें, ठीक है ना, constructive interference ही खास बात यह है के दोनों एक दूसरे के effect को enhance करेंगे, और ऐसा कब मुम्किन है, ऐसा कब होता है जब दो या दो से ज्यादा waves meet करें, such that the crust of one wave coincides with the crust of the other wave, एक wave का crust, दूसरे wave के crust से coincide करे and the trough of one wave, एक wave का trough, coincide करे with the trough of other wave, यानि के crust पे crust लाए करे, trough पे trough लाए करे, तो दोनों interfere करके एक दूसरे के effect को enhance करेंगे और ये interference होने वाला interference जो है, ये कहलाएगा constructive interference, क्योंकि ये दोनों ने एक दूसरे को construct करा, इस वजह से कहलाता है constructive interference, ठीक है, graphically समझ लेते हैं इसको for example, ये पहली वाली wave है, ठीक है, जो के travel कर रही है, यहां से start हो रही है, तो ये इसका origin point हो गया, ठीक है, ये zero point हो गया और बागी फिर distance cover हो रहे है, और आप लोगों ये तो पता होगा ना, कि एक crust और एक wave, ये जो है न, यहां से लेके यहां तक ये क्या कहलाएगी, इस point तक, इस point तक का distance है, ये one lambda कहलाता है, और इसी का आधा कर दें, अगर यहां तक का बना लेते हैं, तो वो कितना बन जात लेका lambda by 4, ठीके न, तो ये distance पता होगा, तो फिर हम आगे बात को समझ सकते हैं, अच्छा जी, अब जो condition है कि कब constructive होगा, कब destructive होगा, तो फिलाल तो आपको constructive का बता रहा हूँ, उसके लिए बहुत important एक factor है, जैसे कहते है path difference, यानि कि दोनों waves के दर्मियान में path का, जो उन कैसे हम wave बनाएं, यानि कि यो wave जो दूसरी wave न कहां से start हो, कि crust पर crusts लाए करे, riff पर trough लाए करे, तो वो possible है सिर्फ और सिर्फ जब वो wave इधर से start हो, यानि कि दूसरी wave इधर से start होगी, तो आप देखो, हर crust के ओपर crust आ रहा है, तो दोनों इक दूसरे की effect को enhance करेगे, य और फिलाल आप देखो, दोनों वेव सेम पंट से स्टार्ट हो रही है तो there is no path difference. यहनि कि दोनों का path difference किसके बराबर होगा? 0 के. यहनि कि आपने देख लिया कि अगर दोच दरम्यान का path difference 0 है, तो कौन सा बाला interference हो रहा है? constructive वाला क्योंकि crust पे crust और trough पे trough लाए कर रहा है लेकिन सिर्फ 0 यह possible नहीं है ये भी तो हो सकता है कोई wave कहीं और से start हो तब भी constructive interference हो तो देखते हैं ये जो wave है इसी को खिसका करम देखें कि यहां से start हो अगर दूसरी wave कोई भी wave यहां से start हो रही हो इसका मतलब अगर path difference एक lambda के बराबर होगा दो waves के दर्म्यान में तब भी दोनों कौन सा interference करेंगे तब भी दोनों करेंगे constructive interference और इसी तरीके से और क्या क्या conditions हो सकती है दूसरी वाली wave यहां से start हो सकती है यहां से start होगी तब देखें लो तो देखो यहां तक का distance आपको पता है कितना 1 lambda था और यहां पर 2 waves कंप्लीट हो रही है तो यह part difference कितना हो गया यह हो गया 2 lambda के बराबर यानि कि अगर part difference 0 हो lambda हो 2 lambda हो तो crust पे crust आ रहा है trough पे trough आ रहा है यानि कि constructive interference हो रहा है पाथ difference जिसें pd लिखते हैं in short वो बराबर होना चाहिए m lambda के and m क्या क्या हो सकता है m हो सकता है 0 तो देख लो m के जगा पे 0 पुट करोगे तो 0 आ जाएगा m हो सकता है 1 m के जगा 1 पुट करेंगे तो 1 lambda आएगा जो कि आपने देखा पीछे आ रहा था पहला answer इसी तरह के से 2 पुट करने पर 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda तो यह तमाम के तमाम वो path difference है जहां पर interference होगा constructive interference दूसरे टाइप का interference कहलाता है destructive interference और नाम से ही जाहर है destruct करेंगे तो नों एक दूसरे को खतम करेंगे तो जब दो waves meet करें इस तरीके से कि एक wave का crust coincide करें with the trough of the other wave एक wave का crust दूसरे wave के trough पे लाए करें और फिर इसी तरीके से जो trough हो वो crust पे लाए करें ठीक है तो ऐसी सूरत में दोनों एक दूसरे के effect को reduce कर देंगे ठीक है ना और यह वाला interference कहलाता है destructive interference destructive interference यानि कि दोनों एक दूसरे को district करेंगे एक दूसरे के effect को cancel out करेंगे जब crust पे trough और trough पे crust लाए करें तो graphically ऐसा कैसे possible है पहला अगर मैं चाहूं तो पहली wave कहां से start हो अब ने देखा जब 0 से start की थी तो constructive interference हो रहा था लेकिन अगर उसको थोड़ा सा खिसका के आधे lambda के बाद से start करें यह half lambda है न ठीक है न यहां तक का 1 lambda होता है तो यह उसका half हो गया lambda by 2 तो देखो अगर दूसरी wave हम start कर रहे हैं half lambda से तो हर crust के ओपर trough आ रहा है crust के ओपर trough crust के ओपर trough यानिका अगर दोनों के दिर्मियान के रास्ते का फर्क यानिका पाथ difference lambda by 2 होगा तो कौनसा वाला interference हो रहा है यहां पर interference हो रहा है destructive interference इसी तरहीके से और क्या possibility हो सकती है wave कहां से start हो कि destructive interference हो तो दूसी possibility है कि wave यहां से start हो अगर दोनों के दिर्मियान में इतना फर्क हो रास्ते का तब भी crust पर trough पर पर क्रस्ट आ रहा है और यह कितना मना देखो यहां तक तो एक लेंडा हो गया यह वाला जो distance है यह वाला distance हो गया वन लेंडा के बराबर ठीक है लेकिन अब वन के बाद यह हाफ लेंडा और आ रहा है ठीक है न तो एक लेंडा और आधा लेंडा देड़ यह नहीं कि हम उसको क्या कहते है थ्री लेंडा बाई टू और अगर इस तरीके समझ में नहीं आ रहा तो देखो यहां तक का जो distance है अलड़ी हम लोग पढ़ चुके है कितने लेंडा होता है यह होता है हाफ लेंडा ठीक है न फिर यहां तक का distance हो जाएगा दो हाफ लेंडा के बराबर तो फिर यहां तक का distance हो जाएगा तीन हाफ लेंडा के बराबर इसी वैसे मैंने क्या लिख दिया है 3 lambda by 2 तो crust का distance 1 lambda by 2 फिर ये इस trough का distance 2 lambda by 2 जिससे स्रिफ lambda भी कह सकते हैं और यहां तक का distance हो जाएगा 3 lambda by 2 ठीक है जी तो अगला point क्या हो सकता है वेव काँ से start हो सकती है अब अगर वेव यहां से start हो दोनों वेव एक वेव तो ही 0 से start हो रही है दूसरी वेव इस distance से start हो रही है तभी crust पे trough और trough पे crust आ रहा है यानि कि जो interference है वो destructive interference होगा और अगर देखा जाए कि distance कितना बन रहा है तो देखलो फिर भी बात है यहां तक का distance था 1 lambda by 2 यहां तक का distance 2 lambda by 2 यहां तक का 3 lambda by 2 यहां तक का 4 lambda by 2 और यहां तक कितना हो गया 5 lambda by 2 तो यह जो अगला आगया part difference यह आगया 5 lambda by 2 for destructive interference और इसी तरीके से यह कहला आएगा 7 lambda by 2 1, 2, 3, 4, 5, 6 और यह हो गया 7 lambda by 2 तो अगर part difference इतना हो जो के बतारों और भी हो सकते हैं तो आपने देखा ग्राफिकली कि यहां पे interference कौन सा हो रहा है destructive interference तो फिर क्या बनेगा general formula for destructive interference part difference बराबर होगा m plus half lambda यानि क्या क्या हो सकता है 0, 1, 2, 3, 4 अब जरा सबसे पहले m की जगा पे 0 put करके देखो तो m खतम हो जाएगा 1 upon 2 lambda तो पहला वाला क्या था पहला वाला lambda by 2 ही था ठीक है जी इसी तरही के से अगर हम put करें m की जगा पे 1 तो 1 plus half कितना होता है 1 plus half होता है डेड़ डेड़ को हम कहते है 3 upon 2 ठीक है जी तो इसका अगर दूसरा वाला क्या बना था दूसरा वाला बना था 3 upon 2 lambda या 3 lambda by 2 एक ही बात है इसी तरही के से एक और देख लेते हैं ताके कोई problem ना रहे अगर मैं m की जगा पे 2 put कर देता हूँ ठीक है तीसरी के लिए m की जगा पे 2 put करूँगा तो 2 plus half 2 plus half होता है धाई धाई को हम कहते है 5 upon 2 ठीक है जो 2 और half है इसको 5 upon 2 भी लिखा जाता है तो बनेगा क्या यह बनेगा 5 upon 2 lambda या 5 lambda by 2 भी कह सकते हैं तो जो हमारा अगला आंसर आ रहा था वो यही था 5 lambda by 2 तीसरा आंसर यही था 5 lambda by 2 यानिके हम यह कह सकते हैं कि अगर part difference m plus half lambda के बराबर है तो interference कौन सा वाला होगा destructive interference तो देखा कितनी असानी के साथ constructive interference और destructive interference की conditions को आप लोग समझ सकते हो याद रख सकते हो और अगर यह concept आ गया आप लोग के जहनों में तो देखो कि आगे वाले जो topics है न उनमें रटे ही कोई जरूरत नहीं पड़ेगी सब को समझ में आएगा I hope confusions clear हो गही होंगी ठीक है न तो next lecture मिलेंगे लाफिस